Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English literature 247। आज की इस वीडियो में हम हरियाणा PGT का प्रीवियस ईयर का पेपर डिस्कस करेंगे which was conducted in 2016। यदि आपको इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए then you can join our Telegram channel और वहाँ से आपको इन क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी। Telegram Channel की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने आज की इस वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है I suddenly realise him watching. आपको बताना है कि वॉचिंग का पैसिव क्या होगा। तो ये जो वॉचिंग है यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह यूज़ किया गया है। जब भी हमें प्रेजेंट पार्टिसिपल का पैसिव बनाना होता है तो वॉचिंग जो यहाँ पे है इसको हम वर्ब का थर्ड फॉर्म बना देंगे, उससे पहले बीइंग लगा देंगे। तो ऐसा कौन सा है, डी सही आंसर इसका होगा, बीइंग वॉच्ड, और डी को हम सही मानेंगे। Next question is second, I must finish this. आपको यहाँ पे बताना है कि मस्ट क्या इंडिकेट करता है। तो मस्ट एक मॉडल होता है, इसका प्रयोग किया जाता है नेसेसिटी के लिए और नेसेसिटी इंडिकेट करता है फर्स्ट ऑप्शन, तो इसलिए फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is third, और थर्ड में ये कहना चाहते हैं कि आपको जो कॉपी यहाँ पर मेंशन किया गया है इसमें सफिक्स का प्रयोग करके ऐसा वर्ड बनाना है जिसकी मीनिंग प्लेंटीफुल हो। तो कॉपी जो यहाँ पर है एक वर्ड है और हमारे पास दो वर्ड होते हैं, एक सफिक्स होता है, एक प्रीफिक्स होता है। सफिक्स होता है जब किसी भी वर्ड के बाद में कुछ ऐड करते हैं तो उसे हम सफिक्स कहते हैं। यदि उस वर्ड से पहले कुछ भी ऐड करेंगे तो उसे हम प्रीफिक्स कहेंगे। यहाँ पे हमें बाद में यूज़ करना है तो इसलिए यहाँ पे सफिक्स कहा गया है और इसका जो सूटेबल वर्ड होगा वो फर्स्ट होगा, कॉपियस, जिसके माने होता है प्लेंटिफुल यानी कि बहुत ज़्यादा, तो ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर है, I don't enjoy going to the dentist. ये कहना चाहते हैं मुझे डेंटिस्ट के पास जाना अच्छा नहीं लगता है। तो आपको बताना है यहाँ पे गोइंग क्या है पार्ट ऑफ स्पीच में। फर्स्ट है इन्फिनेटिव, सेकंड है प्रेजेंट पार्टिसिपल, थर्ड है परफेक्ट पार्टिसिपल, फोर्थ है जेरंड। तो देखिए इसमें दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, या तो फिर आपका ये प्रेजेंट पार्टिसिपल हो सकता है, ये जेरंड हो सकता है। दोनों आईएनजी फॉर्म में होते हैं। दोनों में डिफरेंस यह होता है कि जेरंड होता है उसको हम नाउन की तरह यूज़ करते हैं, पार्टिसिपल को हम एडजेक्टिव की तरह यूज़ करते हैं। अब यदि आप इससे नहीं पहचान पा रहे हैं तो दूसरा तरीका है, पार्टिसिपल की मीनिंग होती हिंदी में हुआ, जबकि जेरंड की मीनिंग होती ना नी ने। तो यहाँ पर देखेंगे I don't enjoy, मुझे अच्छा नहीं लगता, गोइंग जाना, कहाँ डेंटिस्ट के पास, तो ना की मीनिंग दे रहा है इसलिए जेरंड होगा, डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ हो जाएगा, choose the correct indirect speech of the given sentence. इस सेंटेंस में इनडायरेक्ट स्पीच आपको चूज करना है। फर्स्ट है मदर आस्क्ड अस, क्वेश्चन कुछ है नहीं तो ये होगा नहीं। सेकंड है mother told us not to go to the park, तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है six, Which of the following expression means extremely happy, किसके माने होता है एक्सट्रीमली हैप्पी यानी कि बहुत ज़्यादा खुश। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? डी होगा, on cloud nine. On cloud nine की मीनिंग होती है सातवें आसमान पर। हिंदी में लिखते हैं नाइन, लेकिन इंग्लिश में जब ट्रांसलेट करेंगे तो इसकी मीनिंग होगी सात। तो ये कहना चाहते हैं सातवें आसमान पर, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा खुश था। I was on cloud nine. Next question is seventh, choose the correct passive construction of the sentence. इस सेंटेंस का पैसिव में बनाना है। Auctioneer will sell the painting at auction. First है द पेंटिंग, तो जैसे यहाँ पे विल का प्रयोग किया गया है तो ये विल भी में जाएगा। फर्स्ट में विल है नहीं, और इसके बाद में डी वाले में विल बी सेलिंग हो गया तो ये नहीं होगा, और बी और सी में से चूज करना है। लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो सी होगा, क्योंकि हमें इस ऑक्शनियर की कोई ज़रूरत नहीं है सेंटेंस को पैसिव बनाते समय, इसलिए सही आंसर सी होगा। Next question is eighth, identify the figure of speech I must be cruel only to be kind. ये कहना चाहते हैं काइंड होने के लिए मुझे क्रूएल होना पड़ेगा। तो ये सेंटेंस एक दूसरे का क्या करें, कंट्राडिक्ट कर रहे हैं, और इसी वजह से ये पैराडॉक्स हो जाएंगे। पैराडॉक्स की मीनिंग होती है विरोधाभास, एक सेंटेंस दूसरे सेंटेंस को विरोध कर रहा हो। अगला क्वेश्चन है nine, which of the following word is misspelled. इसमें का कौन सा वर्ड है जिसकी स्पेलिंग एरर है? तो इनकॉन्ग्रुअस है, इसकी स्पेलिंग बिल्कुल सही है। सेकंड है क्रोनोलॉजिकल, ये भी सही है। सिंक्रोनस में जो होता है तो एन के बाद हम यूज़ करते हैं ओ यू एस यूज़ करते हैं, इसलिए सी रॉन्ग है। डिस्पैथेटिक ये भी सही है, सिंपैथेटिक। तो अगला क्वेश्चन हमारा हो जाएगा टेन से फोर्टीन तक के हम डिस्कस करेंगे। इसमें क्या होगा कि आपके पास चार ऑप्शन होंगे, उन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से करेक्ट है। एक ही सेंटेंस करेक्ट होगा, बाकी सारे रॉन्ग हो गए। पहला है my brother is the student in the in Mayer college. यहाँ पे स्टूडेंट से पहले द का यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकंड है my brother is student. यहाँ पे देखिए स्टूडेंट का प्रयोग किया गया है, स्टूडेंट एक कॉमन नाउन है। जब भी हम कॉमन नाउन का प्रयोग करते हैं तो उससे पहले आर्टिकल आ आता है या एन आता है जो सुटेबल होगा। अब हम सी में देखते हैं my brother is a student in the Mayer college, ये सेंटेंस हमारा बिल्कुल सही है। और डी है my brother is a student in Mayo college, तो ये जो मायो है उससे पहले दा होना चाहिए था, इसी वजह से ये रॉन्ग है, तो सही आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन है इलेवेंथ नंबर का, neither of them were present there. आपको पता होगा कि जब भी हम नीदर का प्रयोग करते हैं इसके बाद ऑफ आता है, प्लस जो प्रोनाउन होता है या नाउन होता है वो प्लूरल फॉर्म में होगा, लेकिन जो आने वाला वर्ब होगा वो सिंगुलर फॉर्म में होगा। यहाँ प्लूरल फॉर्म में इसलिए रॉन्ग हो गया, सेकंड में सिंगुलर फॉर्म में इसलिए करेक्ट है, थर्ड में वो भी नहीं है तो इस वजह से ये इनकरेक्ट हो गया, फोर्थ में आर है प्लूरल है इस वजह से रॉन्ग है। तो सही आंसर कौन सा होगा हमारा? सही आंसर बी होगा। Next question is twelfth, The roses smell sweet, the roses smell sweet, तो इसमें से बी से हम देखते हैं बी वाले में क्या मिस्टेक है। रोजेस स्मेल, जब भी हम स्मेल का प्रयोग करते हैं तो उसके बाद में एडजेक्टिव आता है, यहाँ पे एडवर्ब यूज़ किया गया तो रॉन्ग है। रोजेस, ये स्मेल जो वर्ड होता है इसको आईएनजी फॉर्म में नहीं यूज़ करते हैं तो ये भी रॉन्ग हो गया और ये भी रॉन्ग हो गया। बचा आपका फर्स्ट सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, you certainly did not ought to have. अब याद रखेंगे जब भी हमें यूज़ करना होता है मॉडल, मॉडल में कौन से आते हैं, जैसे हमने यूज़ किया कुड, कुड या हैव, तो जब भी could have use किए इसके बाद में वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे तो could have ही नहीं होता है, जितने मॉडल हैं सबके साथ होता है, could have, should have, would have, may have, might have, कोई भी यूज़ करेंगे उसके बाद में हैव आएगा प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। ऐसे ऑट के साथ भी होता है, ऑट टू का प्रयोग करते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है। अब यहाँ पे did use कर दिया गया तो रॉन्ग है। यहाँ पे ऑट not का प्रयोग करते हैं निगेटिव बनाने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं, ऑट not to have का प्रयोग किया गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया तो ये सही है। सी में है you certainly did not, did का प्रयोग नहीं करेंगे, रॉन्ग हो गया। फोर्थ में ऑट नॉट, यहाँ पर बीन का प्रयोग कर दिया, पैसिव में बना दिया गया तो ये भी रॉन्ग है, इसलिए सही आंसर आपका कौन सा होगा, बी होगा। Next question is fourteen, who was the book given to. अब याद रखेंगे जब भी हमें पैसिव बनाना होता है तो पैसिव बनाते समय यदि टू को हम स्टार्टिंग में यूज़ करते हैं तो उसके बाद में होम का प्रयोग किया जाता है, राइट, होम का प्रयोग करते हैं। लेकिन यदि टू को हम लास्ट में यूज़ करते हैं तो पहले हु आ जाता है। अब यहाँ पर देखिए टू का प्रयोग लास्ट में किया गया तो हु होगा नहीं, तो इसलिए रॉन्ग हो गया। बाकी कोई सेंस क्रिएट नहीं कर रहे हैं। फर्स्ट वाले को देखेंगे तो टू का प्रयोग लास्ट में किया गया है, इसलिए हु का प्रयोग करना करेक्ट है, तो इसका सही आंसर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है, इसमें आपको बताना है कि सही फोनेटिक्स क्या होगा। तो लोकेट को जब डिक्शनरी में देखेंगे तो लिखा हुआ मिलेगा सी वाला ऑप्शन, और इसको याद रखेंगे यहाँ पर ए नहीं होगा बल्कि उल्टा ई होता है, इस तरह से लोकेट लिखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्सटीन नंबर का, choose the correct direct speech of the given reported speech. ये जो सेंटेंस है ये इनडायरेक्ट में है, इसे आपको डायरेक्ट बनाना है। आपको पता है कि ये पास्ट टेंस दे रखा है, यहाँ पे would better go because it was late, यहाँ पे वॉज का प्रयोग किया गया है। अगर ये इनडायरेक्ट में वॉज आ रहा है that means कि इसको जब चेंज किया होगा तो वहाँ पे इज रहा होगा। अब इज यदि हम देखेंगे तो किसमें है, यहाँ पे वॉज है, यहाँ पर भी वॉज है, यहाँ पर भी वॉज है, यहाँ पे it's late यानी कि ये इज है, और यही आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, which of the following is spelled correctly, कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है। तो इसमें होता है पीडियाट्रिशियन की मीनिंग होती है बच्चों का जो एक्सपर्ट होता है, ऐसा डॉक्टर जो बच्चों का इलाज करता है, और इसकी सही स्पेलिंग फर्स्ट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन, और एटीन में ये कहना चाहते हैं कि in which of the following sentences do we need to insert the definite article the. किस सेंटेंस में हम द का प्रयोग करेंगे ताकि वो सेंटेंस सही हो जाए। फर्स्ट है they are all busy growing things, second है we do not Generally speak of farmers growing animals, और सी है why do people work, D है they are different from the rest, वो बाकी लोगों से अलग है, तो यहाँ पे द का प्रयोग करेंगे, डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, which of the following sentences is correct, कौन सा सेंटेंस इसमें का करेक्ट है। फर्स्ट है my father's foot was put down, foot was put down पैसे में बना दिया गया, रॉन्ग है, कोई सेंस क्रिएट नहीं कर रहा है। सेकंड है my father down put, उल्टा ही हो गया वो भी। थर्ड है my father put his foot down when I said I wanted a car for my seventeenth birthday, he said I was too young. ये कहना चाहते हैं कि जब मैंने अपने पिता से कहा कि मैं अपने सत्रहवें बर्थडे के लिए कार चाहता हूँ तो उन्होंने उस पर ध्यान नहीं दिया और उन्होंने कहा कि तुम बहुत ही छोटे हो। तो सही आंसर सी होगा और डी तो रॉन्ग है ही है, तो इससे आंसर इसका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका होता है twentieth, since you are not there, क्योंकि वहाँ पे तुम नहीं थे तो मैसेज मैंने तुम्हारी सिस्टर को दे दिया। तो सिंस ये क्योंकि, क्योंकि क्या बताता है, रीज़न बताता है, और ये एक एडवर्ब है तो एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीज़न हो जाएगा, डी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 से 25 तक के क्या करना है, फिल इन द ब्लैंक से आपको फिल करना होगा। अब यहाँ पे आपको फिल करना है, आप देख सकते हैं चाइल्ड यहाँ पे सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किया है, बोथ के बाद आने वाला नाउन प्लूरल होता है, नहीं होगा। ऑल के बाद आने वाला नाउन प्लूरल होता है, नहीं होगा। होल का जब भी प्रयोग करते हैं उससे पहले द होता है, तो ये भी नहीं होगा। तो और होल चाइल्ड कोई सेंस भी नहीं क्रिएट कर रहा है, तो सही आंसर ए होगा, क्योंकि जब भी हम ईच का प्रयोग करते हैं या एवरी का प्रयोग करते हैं उसके बाद आने वाला नाउन हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है, तो इसलिए every child should learn to read and write, हर एक बच्चे को सीख लेना चाहिए लिखना और पढ़ना। अगला क्वेश्चन है twenty second, can I ask your do you think TV violence is harmful, क्या आपको लगता है कि टीवी वायलेंस एक हार्मफुल है? क्या मैं आपकी ओपिनियन को पूछ सकता हूँ? तो ये ओपिनियन की बात कर रहे हैं, राय की बात कर रहे हैं, ये सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, वेयर is my wallet, मेरा वैलेट कहाँ है? मैंने इसे छोड़ दिया था, कहाँ पर? किचन टेबल पर। अब किचन टेबल में थोड़ी छोड़ेंगे, किचन टेबल पर छोड़ दिया था। और जब किसी के एग्जैक्ट को ऊपर कोई चीज़ होती है, जैसे एक टेबल है इसके ऊपर अगर कोई चीज़ है तो ऑन का प्रयोग करते हैं, तो सही आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन है 24, take some medicine and pain will go, कहता है कुछ मेडिसिन ले लीजिए और दर्द तुम्हारा चला जाएगा। गो बैक माने पीछे जाना, गो ऑफ की मीनिंग होती एक्सप्लोजन हो जाना, विस्फोट हो जाना। गो आउट की मीनिंग होती आग का बुझाना और गो अवे की मीनिंग होती खत्म हो जाना, तो सही आंसर डी होगा। Next question is 25, the walkers finally arrived at their destination. ये कहना चाहते हैं जो वॉकर्स वॉक करने वाले थे वो आखिरकार अपनी मंजिल पर पहुंच गए। They dash all day, all day क्या कर रहे थे लोग, चल रहे थे, तो हैड बीन वॉकिंग।
हैव नहीं हो सकता क्योंकि ये प्रेजेंट का बात नहीं, पास्ट की बात कर रहे हैं। वॉक नहीं किया, वॉक कर रहे थे पूरे दिन, पूरा दिन, ऑल डे पूरा दिन की बात करें, एक ड्यूरेशन है, टाइम की बात करें, इसलिए हैड भी नहीं होगा। बाकी कोई ऑप्शन सूटेबल है नहीं। और यहाँ पर ये कहते हैं कि उन्होंने कितना चला था, थर्टी माइल्स, तो परफेक्ट टेंस की बात करें इसलिए हैड वॉक्ड हो जाएगा, तो सही आंसर फर्स्ट होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी सिक्स नंबर का, besides the Canterbury Tales which of the following is written by Geoffrey Chaucer. Geoffrey Chaucer का एक बहुत ही फेमस वर्क है कैंटरबरी टेल्स, उसके अलावा कौन सा वर्क जोफ्री चौसर ने लिखा है इन ऑप्शंस में से? फर्स्ट है the house of fame, second है पियर्स द प्लोमेन, थर्ड है बेकी ऑफ मार्गरे के। All of the options wrong, तो सही आंसर इसका फर्स्ट होगा। सेकंड है Piers the Plowman, William Langland ने लिखा है, बहुत ही फेमस वर्क उनका है। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी सेवन नंबर का, the argumentative Indian is written by. ये जो आर्गुमेंटेटिव इंडियन है ये किसके द्वारा लिखा गया है? फर्स्ट है गिरीश कर्नाड, सेकंड है अमर्त्य सेन, थर्ड है वी एस नायपॉल, फोर्थ है विक्रम सेठ। सही आंसर इसका बी होगा, Amartya Sen. Next question is twenty eighth, give the synonym for the word province, provincial. आपको पता है कि प्रोविंस माने क्षेत्र होता है या इलाका होता है। जब भी किसी भी वर्ड के एंड में ए एल आता है तो वो एडजेक्टिव होता है, तो ये वर्ड हमारा एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव का सिनोनिम या एंटोनिम एडजेक्टिव ही होता है। तो सी को देखेंगे, आई ए एन है, ये नाउन है तो ये हो नहीं सकता। ए और बी एडजेक्टिव है लेकिन नेशनल के माने राष्ट्रीय होता है, रीजनल माने क्षेत्रीय होता है, तो सही आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी नाइन नंबर का, Oedipus complex is. Oedipus complex क्या होता है? तो ये एक थ्योरी होती है जिसमें क्या होता है, इसके थ्रू बताना चाहते हैं कि जो बॉय होता है या सन होता है उसका अट्रैक्शन उसकी माँ की तरफ होता है, तो son's attraction towards his mother, D इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन होता है थर्टी है, identify the figure of speech in the ploughman homeward ploughed his weary way. इसमें जो फिगर ऑफ स्पीच है वो ट्रांसफर्ड एपिथेट का प्रयोग किया गया है, ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टी वन है, identify the clause in the given sentence. इस सेंटेंस में कौन से क्लॉज का प्रयोग किया गया है? Darjeeling which is located in the eastern Himalayas, Darjeeling है जो कि लोकेटेड है ईस्टर्न हिमालयाज में, is a beautiful hill station, बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन है। फर्स्ट है नाउन क्लॉज, सेकंड है एडवर्ब क्लॉज, थर्ड है डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज, फोर्थ है नॉन डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज। सही आंसर इसका डी होगा, नॉन डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉज। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टी टू है, which of the following sentences is incorrect. कौन सा सेंटेंस है जो कि करेक्ट नहीं है? फर्स्ट है he provided the blind with food, second है the boy who does best he will get a prize, third है I went for a walk with some friends, fourth है this article cost ten rupees. तो इस सेंटेंस में देखेंगे तो कौन सा आपका इनकरेक्ट है? अगर आप सी वाले बी वाले को देखेंगे तो यहाँ पे ही की ज़रूरत नहीं है, the boy who does best he will get a prize, तो यहाँ पे ही नहीं होना चाहिए, बाकी सारे सही हैं। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाएगा thirty three, There is an undeniable adroitness in his economic plan, choose the opposite of the underline word. तो ये जो है आपको बताना है कि ये एड्रोइटनेस की मीनिंग क्या होती है। तो एड्रोइट के माने कुशल होता है, दक्ष होता है, एक्सपर्टीज माने भी कुशल होता है, डेक्सटेरिटी माने कुशलता होता है, इनकम्पिटेंस माने होता है अदक्षता। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा क्योंकि आपको अपोजिट बताना है। Next question is 34, which of the following sixteen century works of English literature were translated into English language after its first publication in Latin? ये कहना चाहते हैं सिक्सटीन सेंचुरी का कौन सा एक English literature वर्क होता है जिसको लिखा गया था लैटिन लैंग्वेज में और लैटिन में ही फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था, लेकिन बाद में उसे english में ट्रांसलेट किया गया था। फर्स्ट है क्रिस्टोफर मार्सो मार्लोस का है डॉक्टर फॉस्टस, सेकंड है William Shakespeare King Lear, third है थॉमस मोर्स यूटोपिया और फोर्थ है Thomas More's history of King Richard third. सही आंसर इसका सी होता है। थॉमस मोर की जो यूटोपिया होता है इसको लैटिन में लिखा गया था। यूटोपिया की मीनिंग होती है आदर्श समाज, एक ऐसा समाज जो कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करता है, काल्पनिक होता है। इसको लैटिन में लिखा गया था, english में ट्रांसलेट किया गया था। इनका बहुत ही फेमस वर्क है। अगला क्वेश्चन हमारा है 35 नंबर का, what is Milton's stated purpose in Paradise Lost. कहना चाहते हैं कि मिल्टन का जो है पैराडाइज लिखने का उनका पर्पस क्या होता है, उन्होंने कौन सा पर्पज उसमें स्टेट किया है बताया है। फर्स्ट है to assert his superiority to other poets, second है to argue against the doctrine of predestination, third है to justify the ways of God to man, fourth है to make his story hard to understand. जी तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा C, to justify the ways of God to man. Next question is 36, Arundhati Roy's first novel. Arundhati Roy की जो फर्स्ट नॉवेल होती है जिसका नाम है the God of Small Things, इसको नोबेल प्राइज, इसको लिटरेरी अवार्ड, बुकर प्राइज इसको मिला था और कब मिला था आपको बताना है। फर्स्ट है 1994, सेकंड है 1995, 1996, 1997। सही आंसर इसका डी होगा 1997। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 37 है और ये आपको बताना है कि dash are related unrelated words, ये जो वर्ड होते हैं एक दूसरे से संबंधित नहीं होते हैं, which share the same pronunciation, इसकी प्रोनाउंसिएशन सेम होती है, स्पेलिंग भी एक ही जैसे होती है, लेकिन इनकी जो मीनिंग होती है वो अलग होती है, उसे हम क्या कहते हैं। फर्स्ट है होमोलॉग्स, सेकंड होमोनिम्स, थर्ड है होमोजीनियस, फोर्थ है ऑल ऑप्शंस आर रॉन्ग। सही आंसर इसका बी होता है, ये होमोनिम्स होती है जिनकी जो प्रोनाउंसिएशन होती है, स्पेलिंग होती है वो सेम होती है, लेकिन मीनिंग इसकी अलग होती है। जैसे address, A double D R E W S, address, address की मीनिंग होती है संबोधित करना और दूसरी एड्रेस की मीनिंग होती है एड्रेस पता होता है।
अगला क्वेश्चन हमारी है थर्टी एट, लेट्स डांस। जब भी लेट्स से सेंटेंस बनाते हैं तो ये जो एस लगा होता है इसका मतलब अस होता है। तो जब भी इसको क्वेश्चन टैग में बनाएंगे तो सब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा, तो सही आंसर ए होगा। इसका क्वेश्चन टैग बनाना था। अगला क्वेश्चन हमारा होगा thirty nine, which of the following is a collection of Anita Desai short stories. इसमें का कौन सा है जो कि अनीता देसाई की शॉर्ट स्टोरी का कलेक्शन है। फर्स्ट है voices in the city, second है गेम्स एट ट्विलाइट, थर्ड है village by the sea, fourth है क्राई द पीकॉक। सही आंसर इसका बी होता है games at twilight. Next question is forty, who is the author of the colour purple. Colour पर, कलर पर्पल का ऑथर कौन सा है? फर्स्ट है एलिस वॉकर, सेकंड है वर्जीनिया वुल्फ, थर्ड है जीन राइस, फोर्थ है आयन रैंड। सही आंसर इसका फर्स्ट है Alice Walker. Question number forty one है in the sun rising by John Donne, which of the following adjective is use to describe the sun. ये जो वर्क है सन राइजिंग जो कि जॉन डन के द्वारा लिखा गया था, इसमें जो सन होता है उसको किस एडजेक्टिव से डिस्क्राइब किया गया है जॉन डन के द्वारा। फर्स्ट है सॉसी, सेकंड है पेडेंटिक, थर्ड है बिजी और फोर्थ है सारे ऑप्शन करेक्ट हैं। सही आंसर डी होगा, इसके सभी ऑप्शन करेक्ट हैं। Next question is forty two, the words hobble, swagger, trudge and waddle refer to a manner of. ये जो वर्ड यूज किया गया है होबल है, स्वैगर, ट्रज और वेडल, ये किस चीज़ को डिस्क्राइब करते हैं, कौन से मैनर को? फर्स्ट है ईटिंग, सेकंड है ड्रिंकिंग, थर्ड है वॉकिंग, फोर्थ है राइटिंग। सही आंसर इसका सी होता है वॉकिंग। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है which of the following words is by John Dryden. कौन सा एक वर्ड है जिसको जॉन ड्राइडन के द्वारा लिखा गया था? फर्स्ट है अलेक्जेंडर्स फीस्ट, सेकंड है ode on a Grecian urn, third है the progress of poesy, fourth है ओड टू साइकी। सही आंसर इसका फर्स्ट है अलेक्जेंडर्स फीस्ट। अगला question is forty four, my brother enjoys playing hockey, the underline word in the above sentence is. ये कहते हैं ये जो प्लेइंग यहाँ पे यूज़ किया गया ये पार्ट ऑफ स्पीच में क्या है? तो मेरे भाई ने इंजॉय किया प्लेइंग, खेलना, हॉकी खेलना, फिर ना की मीनिंग दे रहा है। अभी मैंने आपको बताया था जब ना की मीनिंग देता है तो क्या होता है, जेरंड होता है। अगर हुआ की मीनिंग देता है तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता। अगला क्वेश्चन हमारा है forty five, a statement that seems contradictory on the surface but often expresses a deeper truth is. एक ऐसा स्टेटमेंट, स्टेटमेंट होता है जो खुद का कंट्राडिक्टरी होता है, अपोज कर रहा होता है, लेकिन वो एक डीप ट्रूथ को बयान कर रहा होता है, उसे हम कहते हैं paradox. Next question is forty six, which of the following is written by Girish Karnad. कौन सा एक वर्क है जिसको गिरीश कर्नाड के द्वारा लिखा गया है? फर्स्ट है सैक्रिफाइस, सेकंड है घाशीराम कोटवाल, थर्ड है हया वडाना, फोर्थ है फाइनल सोल्यूशन। सही आंसर इसका सी है। अगला क्वेश्चन हमारा है forty seven, Choose the correct passive construction of the following sentence. इसका सही पैसिव आपको बताना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है municipality will launch, will launch है तो इसका पैसिव में will be launched हो जाएगा। यहाँ पे is going हट गया, इज यहाँ पे हट गया, और यहाँ पे will be launching नहीं होगा, will be launched, यही आंसर सही है हमारा सी वाला। Next question is 48, Which poets collaborated on the lyrical ballads of 1798, thus demonstrating the spirit of age, which is an era of revolutionary thinking dependent on a belief in the limitless possibilities of poetic imagination. ये कहना चाहते हैं जो लिरिकल बैलेड है जिसको 1798 में पब्लिश किया गया था और इसमें दो राइटर के वर्क्स को इंक्लूड किया गया था, वो कौन-कौन से हैं। फर्स्ट है मैरी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो सी होगा, विलियम वर्ड्सवर्थ और सैमुअल टेलर कॉलरिज के द्वारा द्वारा इसको फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1798 में, जिसमें टोटल पोएम्स थी 23, 19 पोएम्स विलियम वर्ड्सवर्थ की थी और 4 पोएम्स एस टी कॉलरिज की थी, जिसमें से एस टी कॉलरिज के एंशिएंट मैरिनर को भी इसमें शामिल किया गया था और ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। सेकंड जो इनका आता है तो वो 1800 में आता है सेकंड कलेक्शन, और अगला आता है जो थर्ड होता है 1802 में आता है, फिफ्थ आता है 1805 में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा है 49, dash is the repetition of similar sounds usually constants at the beginning of the word. ये कहना चाहते हैं कि सिमिलर साउंड के रिपीटिशन होता है वो कॉन्सोनेंट्स होते हैं, तो कॉन्सोनेंट यानी कि ये एलिटरेशन होता है फिगर ऑफ स्पीच, जैसे Peter Piper picked up peck up pickled pepper. Question number 50 है, my uncle is an army chief. अब याद रखेंगे, आपको बताना है कि आर्मी पार्ट ऑफ स्पीच में क्या है। तो जैसे अगर हम बोले रेलवे स्टेशन, तो रेलवे एक नाउन होता है, लेकिन जब स्टेशन से पहले लगाएंगे तो रेलवे एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। कंप्यूटर एक नाउन होता है, लेकिन जब बोलेंगे कंप्यूटर गेम तो गेम से पहले यूज़ किया गया, अब ये कंप्यूटर एडजेक्टिव हो जाएगा। ऐसे आर्मी तो नाउन होता है, लेकिन चीफ एक नाउन है, उससे पहले यूज़ किया गया है तो ये एक एडजेक्टिव है, तो सही आंसर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है 51, the rape of lock by Alexander Pope is a, the rape of lock जो कि अलेक्जेंडर पोप के द्वारा लिखा गया है, इस किस प्रकार का पोएम है? तो ये फर्स्ट है बैलेड, सेकंड है mock heroic narrative poem, third है पैरोडी, फोर्थ है हीरोइक पोएम। सही आंसर इसका बी होता है, एक मॉक हीरोइक नैरेटिव पोएम है। अगला क्वेश्चन हमारा है 52 है, और 52 में आपको बताना है ये जो लाइन दे रखी है वो लाइन है, there was a teacher named Miss Brass who was blessed with an unruly class, they slept and snored and completely ignored. Theorems like Pythagoras, the above lines are example. ये किस चीज़ के एग्जाम्पल है? फर्स्ट है लिरिक, सेकंड है लिमरिक, थर्ड है हाइक्यू, फोर्थ है allegory. Correct answer is B, limerick. Next question is 53, which of the following words is not spelled correctly. कौन सा वर्ड है जिसकी सही स्पेलिंग नहीं है? तो जो अकोमोडेशन होता है A double C O double M O, double M होता है, इसलिए यही इसकी स्पेलिंग सही नहीं है और बाकी सारे सही हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है 54, He is a Sahitya Akademi award winner. ये जो व्यक्ति है वो साहित्य अकेडमी अवार्ड विनर है and he loves to write for children और बच्चों के लिए लिखते हैं। ये कौन से राइटर हैं? फर्स्ट है आर के नारायण, सेकंड है मनोहर मालगोनकर, थर्ड है रस्किन बॉन्ड, फोर्थ है उपामन्यु चटर्जी। सही आंसर सी होता है रस्किन बॉन्ड। अगला क्वेश्चन 55 है, which of the following plays was not authored by Shakespeare. कौन सा प्ले है जो शेक्सपियर के द्वारा नहीं लिखा गया था? फर्स्ट है ओथेलो, सेकंड है टेम्पेस्ट, थर्ड है वेलपोन, फोर्थ है किंग लियर। वेलपोन शेक्सपियर के द्वारा नहीं लिखा गया है। बाकी तीन जो है ये बहुत ही ओथेलो, किंग लियर ये ट्रेजेडी है और टेम्पेस्ट एक रोमांस है। अगला क्वेश्चन है 56 है, the rime of ancient mariner. अभी हमको बताए थे आपको, आपको बताना है कि ये किस फॉर्म में लिखा गया है। इसे लिखा गया था टी एस इलियट के द्वारा, फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1798 में लिरिकल बैलेड में। तो फर्स्ट है बैलेड, सेकंड है सोनेट, थर्ड है हीरोइक कपलेट, फोर्थ है स्पेंसेरियन स्टेंजा। इसको बैलेड फॉर्म में लिखा गया है, सही आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है 57, in the tragic history of doctor Faustus the doctor sold his soul to the devil for the right to use the devil's power at the will for. ये कहना चाहते हैं कि जो डॉक्टर फॉस्टस की ट्रेजिक हिस्ट्री होती है उसमें डॉक्टर फॉस्टस होता है अपनी सोल को एक शैतान को बेच देते हैं ताकि उनको राइट मिल जाए शैतान के पावर को यूज़ करने के लिए, लेकिन कितने सालों के लिए। फर्स्ट है as long as he lived, second है 24 ईयर्स, थर्ड है two score and four years, third है the last quarters of his life span. Correct answer इसका बी होता है 24 ईयर्स के लिए। क्वेश्चन नंबर 58 है, he wanted to take a short walk because he dash all day. ये कहना चाहते हैं वो थोड़ा वॉक करना चाहता था क्योंकि वो पूरा दिन क्या था, तो पूरा दिन की बात कर रहे हैं, टाइम बता रहा है, हैड बीन सिटिंग, बैठा हुआ था। क्वेश्चन नंबर 58 का डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 59 है, early in the morning we packed our bags. सुबह सुबह हम लोगों ने अपनी बैग को पैक कर लिया and for a hike over the mountain, और फिर हम लोग माउंटेन पे चढ़ने के लिए चल दिए। तो सेटअप माने स्टेब्लिश करना होता है और सेट ऑफ के माने होते हैं प्रस्थान करना, तो सही आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन हमारा होता है 60, which of the following was described by its author a comic epic poem in prose. कौन सा है जो कि कॉमिक एपिक प्रोज पोएम है? तो फर्स्ट इसका है फील्डिंग की जोसेफ एंड्रयू है, सेकंड है स्विफ्ट का गुलिवर्स, गुलिवर्स ट्रेवल है, रिचर्डसन का पामेला है और बर्नेस का एविलिया है। तो सही आंसर इसका फर्स्ट होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है 61 है, वी कंसीडर इंडिया होम। अब आपको बताना है कि ये जो होम यहाँ पे यूज किया गया है वो क्या है। फर्स्ट है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, सेकंड है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, थर्ड है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, फोर्थ है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो वी कंसीडर, हम लोग मानते हैं इंडिया को, हम लोग इंडिया को क्या मानते हैं, तो ये जो होता है वो इंडिया को पूरा कर रहा है, इंडिया को होम मानते हैं, इसलिए हो जाएगा डी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। जब ऑब्जेक्ट को पूरा करेगा तो ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट को पूरा करेगा तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। क्वेश्चन नंबर 52 है, Complain Bluntschli is a character in which play by George Bernard Shaw. ये जो कैरेक्टर है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के किस प्ले में यूज किया गया है? फर्स्ट है मैन एंड सुपरमैन, सेकंड है arms and the man, third है the man of destiny, fourth है मेजर बारबरा। सही आंसर इसका बी होता है arms and the man. Next question is 63, choose the correct indirect speech of the following sentence. इस सेंटेंस का करेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच आपको चूज करना है। The old lady said the young man who has just gone out is my son. आप देख सकते हैं यहाँ पे पास्ट टेंस का प्रयोग किया गया है, तो हैज हैड में जाएगा और इज जाएगा वॉज में। सबसे पहले इसी को चेक करते हैं, यहाँ पे हैड का प्रयोग किया है, यहाँ पे वॉज का प्रयोग किया गया है। दूसरे में आते हैं तो यहाँ पर देखेंगे हैड का प्रयोग नहीं किया गया है, रॉन्ग हो गया। थर्ड में अगर देखते हैं हैज़ यूज़ कर दिया गया, फोर्थ में गोइंग यूज़ कर दिया गया, तो सही आंसर क्या होगा, फर्स्ट हो जाएगा। ये जब भी क्वेश्चंस आपके पास होते हैं एक्टिव पैसिव की या डायरेक्ट इनडायरेक्ट के होते हैं, सबसे पहले वर्ब पे फोकस करेंगे और उसके बाद में बाकी चीज़ों को देखेंगे अगर इससे सोल्यूशन आपको नहीं मिलता है। क्वेश्चन नंबर 64 है, सर्कमस्टांसेस प्रूव्ड प्रोपिशस। प्रोपिशस के माने होता है शुभ। अब इसकी मीनिंग आपको बताना है, तो फेवरेबल माने क्या होता है, ये एक पॉजिटिव वर्ड है, ये हो सकता है इसका, अ, सिनोनिम। दूसरा है इनऑस्पिशस, अशुभ होता है, होगा नहीं। इनऑपर्च्यून होगा नहीं। डुबियस माने शक्की होता है, तो ये इसका सही आंसर होगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है 65, Whose great English dictionary published in 1755 included more than 500 illustrations and one lakh fourteen thousand quotations. ये किसकी डिक्शनरी की बात कर रहे हैं? फर्स्ट है बेन जॉनसन, सेकंड है जोनाथन स्विफ्ट, थर्ड है जेम्स बोसवेल, फोर्थ है सैमुअल जॉनसन। सही आंसर डी होगा, सैमुअल जॉनसन। अगला क्वेश्चन हमारा है 66 नंबर का, Who is the author of the novel The Sword and the Sickle and Private Life of an Indian Prince? ये जो दो नॉवेल है इसका राइटर कौन है? फर्स्ट है मुल्क राज आनंद, सेकंड है आर के नारायण, थर्ड है अनीता देसाई, फोर्थ है भबानी भट्टाचार्य। सही आंसर इसका फर्स्ट होगा मुल्क राज आनंद। क्वेश्चन नंबर 67 है, आइडेंटिफाई द, uh, लिटरेरी डिवाइसेस में फिगर ऑफ स्पीच को फाइंड आउट करना है। The road was ribbon, road को डायरेक्ट रिबन बता दिया गया लाइट का, तो क्या हो जाएगा, मेटाफर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है 68, Which of the following best describes the system by which writers received financial remuner-, remuneration, remuneration for their literary production? तो ये कौन सा किसकी बात करते हैं जिससे उनको जो है कुछ फाइनेंशियल हेल्प मिलने लगता है सैलरी के रूप में, तो ये होता है पैट्रोनिज होता है, संरक्षण जब उनको मिलता है, तो सही आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन हमारा 69 है, in the novel Guide we come across, come across की मीनिंग होता है अचानक मिलना। A dancer what is her name, Guide में एक डांसर होता है उसका नेम क्या होता है, तो उसका नेम रोजी होता है। डी इसका, सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 70 है, Rabindranath Tagore's play Chandalika describes, Chandalika ये क्या डिस्क्राइब करता है? तो फर्स्ट इसका है deliverance which the child discovers in the death, second है angst of an untouchable woman, third है spiritual quest of an individual soul, और डी है the hypocrisy is playing the Indian middle class. सही आंसर इसका बी होगा। Next question is 71, which of the following is not a comedy by William Shakespeare? कौन सी एक शेक्सपियर की कॉमेडी नहीं है? फर्स्ट है मैरी वाइफ्स ऑफ विंडसोर, सेकंड है taming of the shrew, third है as you like it, fourth है every man in his humour. D इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 72 है which of the following is not a synonym of sycophant. Sycophant माने चापलूस होता है, फ्लैटरर माने भी चापलूस होता है, ऑब्सिक्वेस माने भी चापलूस होता है, ग्रोवेल माने चापलूस होता है, क्रिटिक माने आलोचक होता है, तो यही इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 73 है who won the Nobel prize for literature in 2013? 2013 में किसको मिला था नोबेल प्राइज लिटरेचर के लिए? फर्स्ट है डोरिस लेसिंग, सेकंड है हैरोल्ड पिंटर, थर्ड है एलिस मुनरो, फोर्थ है टोनी मॉरिसन। सही आंसर सी है Alice Munro. क्वेश्चन नंबर 74 है the corporation decision to reduce the leave of employees. Corporation का डिसीजन था कि एम्प्लॉयज़ की लीव को घटा दिया जाए। अ लॉट ऑफ अपोजिशन, बहुत सारे अपोजिशन का सामना किया, तो किसकी मीनिंग होगा सामना करना? फर्स्ट है केम अप अगेंस्ट, यही हो जाएगा फर्स्ट, बहुत सारे विरोधों का सामना किया उसने। क्वेश्चन नंबर 75 है William Wordsworth a romantic poem advocated all the following except. ये कहना चाहते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ एक रोमांटिक पोएट थे, उन्होंने हर चीज़ को सपोर्ट किया है एक चीज़ को छोड़ करके। फर्स्ट है using of everyday language spoken by the common people, इन्होंने बहुत ही साधारण भाषा का प्रयोग किया था जो कि कॉमन पीपल बोलते थे, बिल्कुल सही है। सेकंड है the expression of spontaneous overflow of powerful feeling, इन्होंने फीलिंग को डिस्क्राइब किया है, यानी कि नेचर के पोएट कहे जाते हैं, ये भी सही है। थर्ड है the humble and rustic life as subject matter, इन्होंने हम्बल और लस्टिक रस्टिक लाइफ को डिस्क्राइब किया है, जैसा कि आप देख सकते हैं इनकी पोएम जो है वो रूरल एरिया से रिलेटेड थी, तो ये भी सही है। और थर्ड है एलिगेंट वर्डिंग्स, बहुत भव्य शब्दों का प्रयोग करना, इन्फ्लेटेड फिगर ऑफ स्पीच, बहुत सारा फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग करना, यही सही नहीं है, तो डी इसका सही आंसर होगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है 76 है Saki is the pen name of. Saki किसका पेन नेम होता है? तो साकी जो पेन नेम होता है हेक्टर मुनरो का होता है, डी इसका सही आंसर। और आज का हमारा क्वेश्चन लास्ट होगा the expression a ghost of a chance means. A ghost of chance की मीनिंग क्या होती है आपको बताना है। फर्स्ट है something that is likely to happen, second है a poor chance not likely to happen, third है समथिंग और somebody that spoils your plan, और डी है a place deserted by most people. तो सही आंसर इसका बी होगा, पुअर चांस होता है या उसके ना घटने की ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चंस, हमें उम्मीद है आपको ज़रूर समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, till then take care, have a good time.